थ्योरी ऑलरेडी बच्चे पूछ रहे थ्योरी कहाँ से पढ़नी, ऑलरेडी मैंने टेन ईयर के अंदर रीड करके इनकॉर्पोरेट कर दिया है थ्योरी सेक्शन में। तो भाई टेन ईयर के लिए थ्योरी देखो, जो आपका गिरीश आहूजा बुक है या जिसके पास वी के सिंघानिया है, उन बच्चों को मैं यही बोलना चाहूंगा कि बुक आपको अंडरस्टैंडिंग करना है एक्स्ट्रा पढ़ने के लिए। जो बच्चा चाहता है कि सर हम बस पास हो जाए, पढ़ाई लिखाई से हमें कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ हमें पास होना है, तो टेन ईयर से पास हो जाएगा। जो बच्चा चाहता है कि सर डेप्थ में हमें नॉलेज भी लेना है, वो बुक से करे प्रैक्टिस। मैं सिंपल सी बात कहता हूं, पास होने के लिए टेन ईयर में वही कंटेंट डाला है जो पेपर में आएगा, और बुक के अंदर वो कंटेंट भी अवेलेबल है जो कि पेपर में नहीं आता, लेकिन नॉलेज के लिए जरूरी है। तो वो आप तय करिए कि आपको नॉलेज लेना है या पास होना है। ठीक है, अगर नॉलेज लेंगे तो डेफिनेटली पास हो जाएंगे, लेकिन पास सिर्फ होते से फिर दिक्कत है। देखिए चलिए क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। यहां पे कहता है mister X own several asset, several का मतलब बहुत सारे एसेट्स है, but does not own any residential house, घर भी नहीं है। He sell the following during the financial year. कहता है कि इसके पास शेयर्स है और इसके पास ज्वेलरी भी है, डिबेंचर भी है, कार भी है। He purchase small residential flat, इसने घर भी खरीदा है। आप देखोगे यहां पे कोई भी घर बेचा नहीं जा रहा है, घर खरीदा जा रहा है। तो यहां पे सेक्शन 54F आ जाता है। ठीक है, आगे कहता है क्वेश्चन में सोन, तो इस क्वेश्चन को, सवाल को तीन क्वेश्चन मान के करेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। जो बच्चा इसको सोचेगा कि एक ही क्वेश्चन है तो वो परेशान रहेगा एंड तक। तो ऐसे क्वेश्चन को करने का सबसे इजीएस्ट वे होता है कि सर इस क्वेश्चन को आप तीन तरीके से ट्राई करें, तीन तरीके से, मतलब तीन तरीका मतलब तीन अलग अलग। पहले मैं शेयर्स वाला कर लूं, पहले मैं शेयर्स वाला कर लेता हूं।
चलिए शेयर्स के ऊपर। अब सर शेयर्स दो तरीके के होते हैं, लिस्टेड भी होता है और अन। अगर लिस्टेड शेयर है तो इंडेक्सेशन नॉट अलाउड, अगर सॉरी और अनलिस्टेड है तो इंडेक्सेशन अलाउड है। अनलिस्टेड के केस में 24 महीने काउंट करना और लिस्टेड के केस में 12 महीने काउंट करना है आपको। तो कहता है सर परचेज करा है अप्रैल 2010 में और इतने रुपए का खरीदा था, सोल्ड करा है इसने 2021 में इतने रुपए का, और थ्रू एनएससी और एनएससी पे पेड किया एसटीटी, जहाँ एनएससी वर्ड आ जाए तो लिस्टेड है और फेयर मार्केट वैल्यू है। तो थोड़ा मैं शेयर की कहानी बता दूँ। सर शेयर्स अगर लिस्टेड हुआ तो आपको ध्यान देना है सर ये शेयर खरीदे कब हैं, या तो आपने खरीदे होंगे 31/1/2018 से बिफोर, हालाँकि डिस्कस किया है थोड़ा सा, और या खरीदा होगा आफ्टर 31/1/2000। अगर आपने बिफोर खरीदा है तो यहाँ पे एफएमवी लेना है आपको ऑन 31/1/2018 का। सर इस सवाल में इंडेक्सेशन की बात करें तो नॉट अलाउड इंडेक्सेशन। अगर 31 मार्च 2018 को अगर आपने बेचा है, बाद खरीदा बाद में, मैं परचेज की बात कर रहा हूं, ये खरीदा बाद में है तो जो मार्केट प्राइस है वो लेना है, सिंपल सी बात है। कोई आपका 31 मार्च वाला कॉन्सेप्ट नहीं रहेगा, 31 जनवरी वाला कोई कॉन्सेप्ट नहीं रहेगा। तो यहाँ पे शेयर्स के केस में क्या करने वाला हूं मैं, सेल करूँगा सीधा। सर सेल कितने का किया है इसने, कहता है कि इसने परचेज तो किया था, परचेज किया था कब, बहुत पहले 2010 में, और फिर 21 के अंदर 3,57,900। सबसे पहले आप मुझे ये बात बताइए, ये लॉन्ग टर्म होगा या शॉर्ट टर्म होगा? मैं यहाँ पे माइनस करने जा रहा हूँ, that is fair market value, और फेयर मार्केट वैल्यू क्या होगा सर, 2.5 लाख। और ये कब की वैल्यू लिया है हमने? मैंने आपको शायद जो बच्चे पहले वीडियो देखे होगा चिदम्बरम वाली कहानी बताई थी मैंने, चिदम्बरम कह रहा हूँ, आ, क्या नाम था अभी जो अरुण जेटली वाली, कि उन्होंने टाइम सारा चेंज किया था जब capital gain में शेयर मार्केट, तो उस वीडियो में मैंने आपसे डिस्कस किया था, उस केस के हिसाब से ये क्वेश्चन डिजाइन किया गया है। तो आपका ये एलटीसीजी माना जाएगा कितने, 1 लाख।
सेवन। और आगे, और उन्होंने एक बात और भी कहा था, मैं वहां पे तो नहीं बताया था मैंने, लेकिन मैं क्वेश्चन में अभी थ्योरी खत्म नहीं हुआ है, अभी मैं सिर्फ क्वेश्चन बता रहा हूं कि हम क्वेश्चन करने के कैपेबल हो गए, अभी बहुत सारी थ्योरी पेंडिंग है जो कि हम करेंगे। एक बात और बताया था कि एक लाख रुपए तक की अगर आपकी capital gain होती है लॉन्ग टर्म से तो एग्जेम्प्ट माना जाएगा, एक लाख के बाद वाला टैक्सेबल होगा, हम उस पर बाद में भी डिस्कस करेंगे उसमें, ठीक है ना, यहाँ तक क्लियर है। तो ये तो सर टैक्सेबल है, लेकिन सेवेंटी नाइन हंड्रेड ओनली टैक्सेबल होगा, ना कि एक लाख सेवेंटी नाइन। तो अभी टैक्सेबल की बात ही नहीं है तो हम इस पर बात ही नहीं करेंगे, टैक्स उसके ऊपर बात कर लेंगे। सर अब पहला पॉइंट खत्म होने के बाद क्या है सर इसका, ज्वेलरी, ज्वेलरी है ना, ज्वेलरी, ज्वेलरी में क्या कहता है, अप्रैल ग्यारह में sale some jewellery to Y, और वाई को इसने इतने का बेच दिया, और ही took fifty thousand advance, he had bought his jewellery, छह में लिया था इसने। मतलब सर इसने आगे कहता है mister Y back out from his deal and X forfeited fifty thousand advance एक पांच दो हजार ग्यारह का। ऑन जुलाई पंद्रह दो हजार इक्कीस ही सोल्ड द ज्वेलरी, इसने फिर से बेच दिया, कितने का सर, अट्ठाईस लाख का, जिस पे खर्चा हुआ इसका बीस लाख दो, आ, बीस हजार का एज ए आपका इंसिडेंशियल एक्सपेंस या फिर ब्रोकरेज कह रहे हो। सबसे पहले तो सर सेल कंसिडरेशन, मैं इस कहानी को थोड़ा एक्सप्लेन कर दूं। सर सेक्शन इक्यावन क्या कहता है ये, कई बार नॉर्मली वैसे तो क्वेश्चन के अंदर ज्वेलरी के ऊपर बनाया गया है, लेकिन मैं रियलिटी बताऊं ज्वेलरी में ऐसा होता नहीं, लेकिन प्रॉपर्टी में खूब होता है ऐसा। आपने एक प्रॉपर्टी, ध्यान दीजिएगा मैं प्रॉपर्टी की बात कर रहा हूं, समझ में अच्छे से आ जाएगा। आपने प्रॉपर्टी खरीदा था एक चार दो हजार इक्कीस में, सर कितने का, पांच लाख रुपए का। आप इसे सोल्ड करने गए एक चार दो हजार दस में, सर कितने का बेचने के लिए गए, सॉरी इक्कीस मैंने कर दिया, एक, एक करना था, एक करना था, एक करना था, और बेचने गए दो हजार दस में। आपने जिस पार्टी से ये बेचना चाहा उस पार्टी ने पचास लाख तो नहीं दिया, लेकिन हाँ टोकन मनी यानी एडवांस पैसा दे दिया। मान लेते हैं उसने दो लाख रुपए का क्या दे दिया, और बाद में वो पार्टी जो था वो मुकर गया, भैया पैसे नहीं है हम तो नहीं दे सकते। तो जब कभी हम किसी प्रॉपर्टी को खरीदते टाइम पे पैसे जब दे देते हैं ना एडवांस, और अगर हम वो प्रॉपर्टी नहीं खरीद पाते तो जितना एडवांस हमने दिया वो डूब जाता है, यानी वो वापस नहीं मिलता। ये किसका हो जाएगा सर? उसी का हो जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन में अगर वो इसी का हो जाता है, अगेन ये दूसरा पार्टी ढूंढेगा, ऐसा तो नहीं है कि प्रॉपर्टी नहीं बिका तो अब बिकेगा ही नहीं। इसने 2021 के अंदर एक पार्टी ढूंढा और उसको ये प्रॉपर्टी 60 लाख रुपए में बिक गया। कहानी यहाँ ये आता है कि सर जो ये प्रॉपर्टी बेचा गया है इसके अंदर पहले सरकार ने दो स्टेप लिए हैं। पहले क्या होता था 2014 से पहले, यानी 31 मार्च 2014 से पहले, और अब बात करेंगे 31 मार्च 2014 के बाद, आफ्टर। गवर्नमेंट रूल पहले क्या करते थे, अगर आप ध्यान से देखो, मैं रफली करूँ तो सर आपका सेल्स तो माना जाएगा यहाँ पे 60 लाख, लेकिन जब माइनस करते थे ना कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, तो बोला गया सर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से जितना आप एडवांस ले चुके हो, यानी आपका सर 5 लाख रुपए की खरीद थी, 2 लाख तो आपको मिल ही गए ना, तो 2 माइनस कर दो और बाकी जो बच गया कितना, 3 लाख पे आप इंडेक्सेशन करके यहाँ पे माइनस कर लो। पहले पुरानी बात ये थी, पहले ये बोला गया था कि ये तो माइनस कर लो और बाकी पे इंडेक्सेशन। क्यों माइनस करने के लिए बोला गया था? क्योंकि सर आपका एक्चुअल कॉस्ट 5 लाख रुपए नहीं है, क्योंकि उसमें से आपने फोरफीचर के वे में, यानी जो पैसा आपको एडवांस आपने रिसीव किया है वो अपने पास रख लिया है, तो वो तो आपके पास आ ही गए पैसे, लगाए 5 थे, बाकी आपको मिल ही गए, तो बाकी पे आप इंडेक्सेशन करके क्या करिए, इंडेक्सेशन माइनस करिए और आप capital gain लगा दीजिए। लेकिन 2014 के बाद गवर्नमेंट ने क्या कहा कि सर अगर 2014 के बाद जिसके पास भी एडवांस पैसा आएगा और वो फोरफीचर करेगा तो वो capital gain का पार्ट ही नहीं होगा, वो किसका पार्ट माना जाएगा सर, अदर सोर्स। उसका नॉर्मल कैलकुलेशन होगा। नॉर्मल कैलकुलेशन का मतलब सर ये 2 लाख नहीं होगा, सीधा 5 लाख पे इंडेक्सेशन करके आपने करना है। समझ में आई बात आपको? यानी अगर कोई भी एडवांस अमाउंट आप फोरफीचर करते हैं, 14 से पहले करते हैं फोरफीचर, तो वो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से लेस हो जाएगा, फिर आपका इंडेक्सेशन होगा। लेकिन 14 के जब बाद करेंगे तो वो अदर सोर्स का पार्ट होता है, वो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन से कोई लेना देना नहीं है। और मैं कहता हूं उस एडवांस का ही कोई लेना देना नहीं रहता क्वेश्चन से, बस दे रखा है, आपको बोल रखा है कि 2015 के अंदर एक डील किया था, वो पैसे फोरफीचर कर लिए, हटाओ, हमारे काम का वो नहीं है, क्योंकि capital gain का पार्ट ही नहीं है। हाँ, लेकिन 2010 में ये डील हुआ हो, 2010 में फोरफीचर हुआ हो, तो ये माइनस करेंगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से। तो ये दो पॉइंट्स थे जिससे रिलेटेड हमारा क्वेश्चन आगे आएगा और उसके ऊपर हम ध्यान देंगे। बाकी जब मैं थ्योरी के सारे जब चार्ट वाले करवाऊंगा तो वहां पे भी मैं एक बार रिवाइज करा दूंगा जो मैं यहां बताना चाह रहा था आपको। तो सर यहां पे क्या कहता है क्वेश्चन में, कि एक सेल किया इसने वाई को और एग्रीड हुआ सेल होने के लिए इतने का। ही टुक एडवांस फिफ्टी थाउजेंड का एडवांस ले लिया। ही हैड ब्रॉट ज्वेलरी 2006 में। 2006 में इसने एक ज्वेलरी लिया और वो था साढ़े सात लाख का। तो सर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, यहाँ पे तो सेलिंग एक्सपेंस भी है तो मैं थोड़ा सा कर दूं नीचे, लेस कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितने का लिया, साढ़े सात लाख का। बाकी देखते हैं आगे। और कहता है कि वो अमाउंट जो था पचास हजार लिया बैक आउट, मतलब वो भैया पहले वाला बंदा जो था, जो भी नाम था, क्या नाम था इसका, नाम तो दिया नहीं, वाई, वाई ने बोला भैया मैं तो नहीं ले रहा है ज्वेलरी, बैक आउट हो गया। तो उसने बोला भैया तेरे पैसे नहीं मिलेंगे, एक्स ने उसके फोरफीचर कर लिया एडवांस, और उसने फिर दोबारा पार्टी ढूंढा और एक पार्टी को उसने बेच दिया अट्ठाईस लाख। तो उसने अट्ठाईस इतने का किसी दूसरे व्यक्ति को बेच दिया, इस पे खर्चा भी कर दिया इसने। सर कितने का खर्चा कर दिया लीगल, बीस हजार। अब बात आती है सर सेल कंसिडरेशन। अब यहां पे आपने जो फोरफीचर किया है, चेक करो 2014 से पहले डील हुआ था या 2014 के बाद डील हुआ है। तो आपका ये डील जो हुआ था वो हुआ था सर 2011 में, तो यानी ये कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन से अब माइनस होगा। अगर यही 2015 में होता तो माइनस नहीं होता। तो अब यहां पे जो हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेने वाले हैं सर, ये लेंगे सात लाख कितने थे, सात पचास था ना। अब इसमें से हम पहले पचास माइनस कर देंगे सर, बचा कितने, सात लाख। अब इनटू में तीन सौ सत्रह और डिवाइडेड बाय सर जिस साल खरीदा गया था उस साल का इंडेक्सेशन, खरीदा कब गया था दो हज़ार छह में, तो छह का मतलब है आ, छह सात का एक सौ बाईस। निकालिए इसका क्या आता है, सात लाख पे ये इंडेक्सेशन। हाँ इसका बताइए टू सेवन, इसका भी बता दीजिए अठारह लाख आठ सौ बावन, माइनस कर दीजिए। नाइन सिक्स जीरो। सर ये दूसरे का कंप्लीट, पहले ये दोनों देखिए आपको समझ में आया। Sir long term, long term बच्चों ने आंसर ही निकाल दिया, पहले यहां तक देखिए आपको समझ में आया।
तीसरा पॉइंट देखिए, तीसरे पॉइंट में क्या कहता है, इसने क्या करा है सर? कहता है सोल्ड डिबेंचर पैंतालीस हजार का और परचेज किया था पचपन का। क्या यहाँ पे इंडेक्सेशन अलाउड है? नहीं है। इसका क्या होगा नेचर, लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म? सर ये ऑलवेज शॉर्ट टर्म कैलकुलेट होगा। तो अगर मैं इस डिबेंचर की बात करूं, इसे हटा देते हैं शेयर्स वाले को। सर पॉइंट नंबर थ्री आ गया जिसमें डिबेंचर, तो सर सेल कितना होगा डिबेंचर सर? पैंतालीस, और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या है? तो सर यहां तो एस टी सी जी लग गया, यानी दस हजार रुपए का यहां पे लॉस हो गया। पॉइंट नंबर चार, चार में कहता है इसने एक मारुति कार एक्स जो सोल्ड कहता है हिज मारुति कार, हिज का मतलब अपना है भाई, पर्सनल है, पर्सनल मारुति कार उसने बेच दिया, कितने का? दो पच्चीस का, जिसको खरीदा था तीन लाख पचास हजार। तो ये पर्सनल एसेट्स हो गया, तो पर्सनल एसेट्स तो सर कैपिटल एसेट्स का पार्ट, तो यहाँ पे नो capital gain. पहले ये देख लीजिए चारों पॉइंट क्लियर है, फिर एग्जेम्पशन पे आएंगे हम। पहले देख लीजिए चारों पॉइंट क्लियर है, फिर एग्जेम्पशन पे आएंगे। हाँ लगाएंगे, पहले ये पॉइंट देख लो। फिफ्टी फोर एफ अभी लगाना है मुझे। कितने का घर खरीदा है? दस लाख का। हाँ पांच मिनट।
चले करें आगे क्वेश्चन। फोर्थ बता दो, थर्ड बता दो। देखिए फोर्थ के अंदर अगर आप पर्सनल एसेट्स की बात करें कि कोई भी पर्सनल एसेट्स आप बेचते हो, एक्सेप्ट वो पाँच या छह पॉइंट जो थे वो कैपिटल एसेट से नहीं है, लेकिन वो मूवेबल अगर है तो, तो कार तो मूवेबल है ना, तो ज्वेलरी में कवर है, ना तो पेंटिंग में कवर है, ना तो आर्ट में कवर है, ना तो आपका आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन में कवर है, ना तो स्कल्पचर में, इस सब पॉइंट में कवर ही नहीं है। तो पर्सनल एसेट्स हो गया ये, तो ये तो सर कैपिटल एसेट्स नहीं है, तो इस पर capital gain निकलेगा नहीं, तो इसलिए मैंने बोल दिया इस वाले पॉइंट पे तो capital gain नहीं आएगा। नंबर चार, डिबेंचर को जब कभी भी बेचते हैं हमेशा शॉर्ट टर्म capital gain होता है सर, और इसके अंदर इंडेक्सेशन भी अलाउड नहीं है क्योंकि इंटरेस्ट मिलता है, इसलिए डिबेंचर का हमने सीधा सीधा माइनस कर दिया। ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब हमारा देखा जाए अभी फिफ्टी फोर एफ भी देना है, कुछ बच्चे पूछ रहे थे, तो यहां देखिए अब सारा capital gain निकाल लेते हैं पहले तो शेयर से। सर शेयर से कितने निकले हमारे, one zero seven nine double zero. फिर सर एक और capital gain आया, कहां से आया सर capital gain, ज्वेलरी से। सर ज्वेलरी से कितने आए capital gain, total capital gain जो हो गया हमारा कितने हो गए, काउंट कर देना एक बार, टोटल कितने हो गए, इन दोनों को प्लस कर दीजिए बस। नहीं, डिबेंचर हमेशा शॉर्ट टर्म निकालना है। कितने, सेवन सिक्स नाइन। अब सर माइनस करेंगे फिफ्टी फोर एफ। सर क्यों फिफ्टी फोर एफ, क्योंकि रेजिडेंशियल हाउस खरीदा इससे पहले था भी नहीं, और एसेट्स में कोई और सामान बेचा है अदर देन रेजिडेंशियल हाउस। तो फिफ्टी फोर एफ क्या कहता है कि आपका फॉर्मूला, अगर फॉर्मूला कह लो नॉर्मल कह लो, कहता है कि सबसे पहले आपका capital gain कितना है, तो capital gain सर ये है, clear, divided by net sale consideration. तो नेट सेल कंसीडरेशन एक तो ये वाला भी लोगे और एक ये वाला लोगे, दोनों, जब दोनों capital gain ले रहे हो तो नेट सेल कंसीडरेशन भी कौन सा लोगे, दोनों लोगे। तो नेट सेल कंसीडरेशन बताइए क्या आता है, यानी सर ये आएगा थ्री प्लस ट्वेंटी सेवन और सर मल्टीप्लाई आ जाएगा दस लाख, क्योंकि ये प्रोपोर्शनेट बेसिस पे मिलेगा तो मल्टीप्लाई क्या आ जाएगा दस लाख। पहले ये देखिए समझ में आया कि नहीं आया। मल्टीप्लाई दस लाख कैसे आया? यही फॉर्मूला था ना, capital gain divided by net sale consideration into में इन्वेस्टमेंट। तो मैंने इधर की जगह उधर की जगह इधर लिख दिया बस। कितने आ रहे हैं इसका? नहीं, ये सबका सॉल्यूशन चाहिए। थ्री फोर थ्री माइनस करके आ गया हमारा सात लाख छह सौ तीन। चलिए समझ में आए यहाँ तक। अब सर अगर आप बोलते हैं सर capital gain कितना हुआ, एक ये हो गया, और यहाँ से क्या था सर लॉस, इस लॉस को सब्सट्रैक्ट करके आप capital gain निकालेंगे। टैक्स लाइबिलिटी की बिल्कुल बात नहीं चल रही तो टैक्स लाइबिलिटी की मैं डिस्कस भी नहीं करूँगा अभी। अब एक बात ध्यान रखना, क्या capital gain में एटीसी का डिडक्शन मिलता है? capital gain में अगर यहाँ बोलता है इन्वेस्टमेंट कर रहा है पीपीएफ में, तो मैंने वहाँ पे स्पेशली लिखवाया था कि जिसके ऊपर स्पेशल टैक्स रेट लगता है ना, मतलब वो वाला टैक्स रेट कौन सा, अप टू 250 वाला, वो नॉर्मल टैक्स रेट हो गया, और जो अलग से भैया दस इस पे लगाओ, बीस इस पे लगाओ, चालीस इस पे लगाओ, वो स्पेशल हो गया। जिस किसी पे भी स्पेशल टैक्स रेट लगता है वहाँ पे गवर्नमेंट डिडक्शन नहीं देता। तो इनका पहले से रेट कम है, बीस परसेंट है, बाकी का तो तीस मान के चलो, इसका बीस है। तो जितने भी capital gain होंगे, चाहे आप शॉर्ट टर्म में तो मिलेगा LTCG, long term capital gain पे आपका एटीसी का कोई एग्जेम्पशन या डिडक्शन नहीं मिलने वाला क्लियरली। एटीडी का भी नहीं मिलेगा, वहाँ पे लिखा हुआ है क्लियरली। मैंने अगर नोट आप देखोगे ना, जो वीडियो बनाया था वहाँ पे नोट है, अगर आपने नोट किया है तो वहाँ पे चेक कर लीजिए, एटीसी से लेके एटीयू तक का कोई डिडक्शन उसको अवेलेबल नहीं है। डिबेंचर क्यों नहीं लिया? डिबेंचर एसटीसीजी था और ये एलटीसीजी बोलता है फॉर्मूला में, मैं यहाँ पे माइनस डिबेंचर कर दूँगा और डिबेंचर दस हजार रुपए करके और बाकी का हम निकाल लेंगे। क्लियर है पॉइंट?